Hello students, welcome to chemical science. और बच्चों आज हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना Stereochemistry का एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक, इसका नाम है chirality. ठीक है, तो चलिए हेडिंग लगा लेंगे आप सभी लोग बच्चों, chirality. ठीक है, क्या वर्ड है इस मीन, इसका क्या मीन्स होता है chirality का मीन्स। ठीक है, chiral molecule भी बोल लेते हैं, ए chiral molecule भी बोलते हैं, एसिमेट्रिक भी बोलते हैं। ठीक है, तो इसके काफ़ी नाम हैं। देखिए, तो सबसे पहले मैं आपको इसका थोड़ा सा डेफिनेशन बता देता हूँ। ठीक है, देखिए बच्चों क्या होता है इसका मीन्स। ठीक है, definition, a molecule और an object is said to be chiral और डिसमेट्रिक। ठीक है, आप उसे कायरल भी कह सकते हो या फिर डिसमेट्रिक भी बोल सकते हो। ठीक है, if it is not superimposable on its mirror image. ठीक है, अब आपको थोड़ा सा कंफ्यूज करेगा ये वाला वर्ड सुपर इम्पोजेबल। ठीक है, चलिए मैं इसका एक्सप्लेन करता हूं बाद में, फिलहाल सुनिए। It is not superimposable on its mirror image and this property is called chirality. ठीक है, और a molecule और an object which is superimposable on its mirror image. ठीक है, यहाँ पर not super imposable था, यहाँ पर सुपर इम्पोजेबल है, mirror image is called achiral. ठीक है, तो मतलब ओवरऑल यहाँ पर हमें दो वर्ड समझ में आ रहे हैं, एक आ रहा है कायरल, एक आ रहा है ए कायरल। ठीक है, कायरल का मीन्स, कायरल में क्या है बताइए, ऐसा मॉलिक्यूल या कोई भी ऐसा ऑब्जेक्ट जो कायरल है उसमें क्या होगा, नॉन सुपर इम्पोजेबल होगा वो। ठीक है, अपनी मिरर इमेज के ऊपर, ऑन इट्स मिरर इमेज, मतलब अपनी मिरर इमेज के ऊपर नॉन सुपर इम्पोजेबल होगा। जबकि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर क्या होगा, सुपर इम्पोजेबल होगा। देखिए अब इसको समझने के लिए, जैसे हमारे पास इंग्लिश से कोई लेटर है, जैसे क्या है हमारे पास पी है। ठीक है, यहाँ पर मेरे पास इंग्लिश का एक लेटर है पी। यस, आप इसकी मिरर इमेज बनाइए। सबसे पहले मिरर इमेज कैसी बनेगी आपको पता है ये। ठीक है, जैसे आपकी मिरर इमेज बनती है ना, जस्ट रिवर्स लाइक this. तो ये दोनों क्या है, एक दूसरे की मिरर इमेज है, है या नहीं है? हाँ है। क्या आप इस मॉलिक्यूल को उठा के इसके ऊपर फिट कर सकते हो? है, बिल्कुल एग्जैक्टली लाइक your hands. ठीक है, जैसे ये आपका है, ये देखिए आपको पता है कि आपकी ये वाला हाथ और ये वाला हाथ एक दूसरे क्या है, मिरर इमेजेस हैं। क्या है, एक दूसरे की मिरर इमेजेस हैं। यस, देखो एक दूसरे का मिरर इमेज ऐसे ही तो होता है, एक दूसरे को बिल्कुल एग्जैक्टली फिट बैठ रही है। लेकिन क्या ये एक दूसरे के ऊपर ऐसे फिट बैठ सकते हैं? बोलिए, ऐसे या ऐसे नहीं बैठ सकते। ठीक है, तो ये क्या है, मिरर इमेज तो है लेकिन नॉन सुपर इम्पोजेबल है। सुपर इम्पोजेबल का मतलब होता है एक दूसरे के ऊपर फिट बैठ जाए ऐसे करके। ठीक है, तो ये क्या है, एक दूसरे के साथ नॉन सुपर इम्पोजेबल है। सिमिलर, अब जैसे ये पी मॉलिक्यूल, पी एक हमारे पास एक कैपिटल वर्ड है पी। ठीक है, तो बताइए मिरर इमेज है या नहीं है? बिल्कुल मिरर इमेज है, लेकिन आप इसको उसके ऊपर फिट कर सकते हो क्या? जैसे आप अपना हैंड्स को नहीं कर सकते, बिल्कुल नहीं कर सकते। इसे बोलते हैं नॉन सुपर इम्पोजेबल।
क्या है ये? नॉन सुपर इम्पोजेबल है बच्चों, ठीक है, नॉन सुपर इम्पोजेबल है। इसके अलावा मैं एक और, अ, ले लेता हूँ, जैसे ए ले लिया बच्चों मैंने, ए, ठीक है। बताइए क्या एक दूसरे की मिरर इमेज है? यस ऑफ कोर्स एक दूसरे की मिरर इमेज है। फिट बैठ सकते हैं? हाँ ऑफ कोर्स बैठ सकता है। आप इसको उठाइए, इसके ऊपर फिट कर दीजिए, बैठेगा या नहीं बैठेगा बताइए, आप खुद ही सोचिए। ऑफ कोर्स बैठ जाएगा। तो ये कैसे है? सुपर इम्पोजेबल है। क्या है? Super imposable. अब देखिए क्या लिखा है, a molecule or an object is said to be chiral or dissymmetric if it is not superimposable on its mirror image. तो मतलब ये वाला मॉलिक्यूल क्या हुआ डेफिनेशन के हिसाब से? कायरल हो गया या डिसमेट्रिक हो गया। यस, है या नहीं है कायरल? हाँ। और फिर लिखा molecule or an object which is superimposable on its mirror image. Superimpose करना मतलब इसके ऊपर से ऐसे करके फिट बैठ जाना, ठीक है। On its mirror image is called achiral. तो ये वाला क्या है बच्चों आपका? ए कायरल है, ठीक है। तो ये क्या है आपका कायरल, और ये वाला क्या है बच्चों आपका ए कायरल है। देख लीजिए ध्यान से, क्लियर हुआ ना, ठीक है। तो आप इसको ऐसे ही नोट्स भी कर, बनाते रहेंगे, यही आपका नोट्स है, ठीक है। सिमिलर आप अपने लेफ्ट हैंड और राइट हैंड को देख सकते हो, एक दूसरे की मिरर इमेज तो होते हैं, लेकिन कैसे होते हैं? नॉन सुपर इम्पोजेबल होते हैं, है ना। मैंने आपको दिखाया ना, ये देखिए आपका हाथ, एक हाथ आप इसके ऊपर फिट करिए नहीं होगा, बट एक दूसरे की मिरर इमेज है या नहीं है? एग्जैक्टली सेम है, बिल्कुल मिरर इमेज है, लेकिन कैसे मिरर इमेज है? नॉन सुपर इम्पोजेबल है, ठीक है, एक दूसरे के ऊपर सुपर इम्पोज नहीं कर सकती हैं। क्लियर हो गया? तो इसी को वर्ड, इसी वर्ड को बच्चों हम, इसी प्रॉपर्टी को हम बोलते हैं क्या? chirality. क्लियर है? चलिए इसके बाद आता है एक molecular Chirality, ठीक है, कि कौन सा मॉलिक्यूल कायरल होगा और कौन सा मॉलिक्यूल कायरल नहीं होगा। यहां पर मैंने किसी मॉलिक्यूल के बारे में बात नहीं करी है, सिंपल आपको कुछ ऑब्जेक्ट दिखाए, जैसे एक पी वर्ड दिखा दिया, ए दिखा दिया और अपना हैंड दिखा दिया, है ना। अब मैं आपको सिखाता हूं molecular Chirality क्या होती है, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री और हमारे पास है सिर्फ क्या, मॉलिक्यूल्स, और हमें मॉलिक्यूल के अंदर chirality अकायरलिटी को चेक करना है, ठीक है। तो मॉलिक्यूल में chirality और एकायरलिटी कैसे चेक करते हैं मैं आपको बताता हूं। तो आप हेडिंग लगा लेंगे बच्चों molecular Chirality, ठीक है, हेडिंग लगा लेंगे सभी लोग molecular Chirality, और Asymmetric Carbon भी लगा सकते हो, molecular Chirality और Asymmetric Carbon, ठीक है, Asymmetric Carbon या फिर molecular Chirality, Asymmetric Carbon भी बोल सकते हैं आप लोग इसको। क्लियर है, ठीक है ना। चलिए देखिए अब आपको किसी मॉलिक्यूल के बारे में कैसे पता चलेगा कि ये मॉलिक्यूल कायरल है, एकायरल है, ठीक है। जैसे अभी हमने ऑब्जेक्ट का तो हमने देख लिया, क्या होगा, नॉन सुपर इम्पोज होगा अपनी ही मिरर इमेज के ऊपर। लेकिन अगर आपको किसी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में कोई मॉलिक्यूल है उसमें पता लगाना है कि ये मॉलिक्यूल कायरल है या नहीं है, तो उसके लिए क्या क्राइटेरिया होगा, उसको आप कैसे पहचानेंगे, अब हम उसी के बारे में यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। क्लियर है? चलिए देखिए क्या होता है molecular chirality. sp3 hybridized carbon atom which is attached to four different atoms or groups is called asymmetric carbon, ठीक है, और कायरल कार्बन एटम। क्या मतलब है इस बात का? आपको कैसे पता लगाना है कि कौन सा एटम, कौन सा मॉलिक्यूल कायरल है? आपको उसमें ढूंढना है कायरल कार्बन। अब कायरल कार्बन क्या होता है? एक ऐसा कार्बन, क्या लिखा है, ऐसा कार्बन एटम जिसके पास क्या हो, हाइब्रिडाइजेशन जिसका क्या हो, sp3 हो। sp3 hybridisation होने का मतलब है कि इसके पास चार के चार बॉन्ड कैसे हो, सिंगल बॉन्ड हो बच्चों, कैसे हो, फोर सिंगल बॉन्ड्स। क्या होने चाहिए, फोर सिंगल बॉन्ड्स होने चाहिए, ठीक है। तो उस कार्बन का हाइब्रिडेशन क्या होगा, sp3। जैसे कि हमारा ये कार्बन एटम है, ये चार के चार बॉन्ड सिंगल है ना, sp3। और जो इसमें जो ग्रुप्स या एटम अटैच्ड हो वो सब कैसे हो, डिफरेंट हो। देखो क्या लिखा है, attached to four different atoms और groups is called asymmetric carbon atom और कायरल कार्बन एटम, ठीक है। तो अगर मैं इसकी बात करूं कुछ ऐसे, देखिए यहां लगा दिया बच्चों मैंने A B C and D, बोलो तो क्या ये मॉलिक्यूल जो भी है ये कायरल है? ऑफ कोर्स ये कायरल है। कायरल को देखो कैसे दिखाते हैं, ऐसे स्टिक से रिप्रेजेंट करते हैं, स्टिक लगा रखा है मैंने उसके ऊपर, ठीक है, स्टार नहीं बोलते हैं, स्टिक बोलते हैं, स्टिक, एस्ट्रिक। देखिए तो क्या है, ये रहा कार्बन एटम और इसके पास क्या है, चार के चार बॉन्ड सिंगल है, मतलब sp3 hybridised है। और इसके बाद जो चार ग्रुप्स लगे हैं वो सब के सब क्या है, अलग अलग है, A B C and D. Clear हो गया? तो ऐसा मॉलिक्यूल आपको कहीं दिखेगा, आप समझ जाएंगे कि ये मॉलिक्यूल क्या है, कार्बन कैसा है, कायरल है। यस, चलिए इसको हटाते हैं। अब इसको एक बार अच्छे से देख लीजिए, मैं आपको और अच्छे से दिखाता हूं। जैसे A B C and D, देखिए ये मॉलिक्यूल कैसा दिखाई पड़ रहा है, कायरल, ठीक है, बिल्कुल सिमिलर। एक और बना रहा हूं मैं ए, इसकी मिरर इमेज बना रहा हूं बच्चों, क्या बना रहे हैं इसकी हम लोग, मिरर इमेज। अब आप बताइए आपकी मिरर इमेज कैसी बनती है, जस्ट आपकी रिवर्स बनती है ना। आप जब मिरर के आगे खड़े होते हो तो आपको देखता है आपका जस्ट उल्टा दिखाई पड़ता है, ठीक है। तो सेम टू सेम ऐसा ही है। तो मैं ऐसा करता हूं, इसको थ्री डायमेंशनली बना देता हूं। थ्री डायमेंशनली मतलब समझते हो ना, Stereochemistry का अगर इंट्रोडक्शन पढ़ा है आपने, above the plane, below the plane, बताइए ये एटम कहाँ है, अबव है बिलो है? बी और ये क्या है, सी। बोलो अबव है या बिलो है? ऑफ कोर्स अगर आपने Stereochemistry शुरू से मुझसे पढ़ी है आपको पता है कि अबव द प्लेन है और ये बिलो द प्लेन है, ठीक है। अब बिल्कुल जस्ट इसका रिवर्स देखो, तो ये क्या है, इधर को क्या होगा, यहाँ पर ये वाला इधर की इसकी मिरर इमेज यहाँ बनेगी, कौन सा है ये, डी, और ये, ये कौन सा है बच्चों, बी, और ये, ये कौन सा है, सी। अब आप ध्यान से देखिए और मुझे बताइए क्या ये दोनों एक दूसरे की मिरर इमेज लग रहे हैं आपको? ऑफ कोर्स बिल्कुल लग रहे हैं, हंड्रेड परसेंट मिरर इमेज है एक दूसरे की, है ना, ठीक है। अब अच्छा क्राइटेरिया फुलफिल हो रहा है, मॉलिक्यूल क्या होना चाहिए, S P three hybridised. Of course कहोगे सर एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड है, कैसे पता, चार के चार बॉन्ड कार्बन के सिंगल है, ठीक है, इधर भी और इधर भी, ये भी एस पी थ्री सेम है, ठीक है। और फोर जो फोर सिंगल बॉन्ड में जो फोर ग्रुप्स अटैच्ड है, ग्रुप्स या एटम्स क्या है, सब डिफरेंट डिफरेंट है। देखो यहाँ A B C D, A B C और डी, क्लियर है। तो ये मॉलिक्यूल कायरल है या नहीं है? कुछ भी है ये मॉलिक्यूल, अभी एग्जाम्पल भी डिस्कस कर लेंगे। क्या है मॉलिक्यूल, कायरल है, एसिमेट्रिक है, तो इसको आप ऐसा एस्ट्रिक मार्क कर सकते हो। क्लियर है, देख लीजिए अच्छे से, दिख रहा है ना आपको प्रॉपर? यस। चलिए हटाएं फिर इसको। अब ऐसा करते हैं, इसका एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं, क्या है पता कैसे लगेगा कि ये मॉलिक्यूल कायरल है और नहीं है। जैसे ये रहा आपका कार्बन, यहाँ है आपका बच्चों सी एच थ्री और यहाँ है आपका ओ एच और इधर है आपका क्या सी एल और यहाँ पर क्या है आपका एच, ठीक है। तो आप बताइए, आप तो वैसे ही समझ गए होंगे क्या ये मॉलिक्यूल कायरल है। ऑफ कोर्स कायरल है, S P three hybridised carbon है, चार के चार बॉन्ड सिंगल है और इसके पास क्या है, ग्रुप्स क्या है, चार के चार अलग है। यहाँ सी एच थ्री लगा है इस बॉन्ड में, इस बॉन्ड में ओ एच, यहाँ एच और यहाँ पर क्या है सी एल है। सिमिलर आप इसका बना लेंगे क्या, मिरर इमेज। ये देखिए ओ एच है तो इधर को ओ एच हो जाएगा, इधर क्या है सी एल, तो ये सी एल और ये क्या है आपका एच, तो ये भी एच। यस बोलिए, मॉलिक्यूल कायरल है या नहीं है? ऑफ कोर्स मॉलिक्यूल क्या है, कायरल है। क्लियर हो गया ना। तो chiral molecules, chiral compound which are non superimposable mirror image of each other, ठीक है। एक बात ये भी याद रखिएगा आप लोग। तो आपको अगर पता लगाना है कि मॉलिक्यूल कायरल है या नहीं है, एक तो तरीका यह है, और दूसरी बात क्या होती है, एक प्रॉपर्टी होती है इनकी, chiral molecules कभी भी अपनी मिरर इमेज के ऊपर सुपर इम्पोज नहीं होते हैं। देखो ये मॉलिक्यूल कायरल है, ये इसकी मिरर इमेज है, आप इसको इसके ऊपर फिट करके देखोगे ना कभी फिट नहीं होगा। अब आप कहोगे सर हाथ तक तो सही था, हाथ में तो समझ में आ रहा था, पर इसमें कैसे समझ में आएगा? Of course you don't worry यार, मेरे पास इसका भी एक मेथड है, मैं आया हूं तो सिखा के ही जाऊंगा, ठीक है। यस बताइए, this molecule is chiral और नॉट, क्या ये मॉलिक्यूल कायरल है? ऑफ कोर्स कायरल। देखो बीच में क्या है, कार्बन एटम है, यहाँ पर रेड बॉल है, यहाँ ग्रीन है, यहाँ व्हाइट है और यहाँ पर क्या है, अगेन ब्लैक है। क्लियर है? अब आप देखिए मैं इसकी मिरर इमेज बनाने वाला हूं, एग्जैक्टली मिरर इमेज, ठीक है। ये रही इसकी बच्चों मिरर इमेज, ये देखिए है या नहीं है मिरर इमेज। देखो आपको लग रहा है कि इन दोनों के बीच में मिरर है, ऑफ कोर्स लग रहा है, है ना। रेड रेड को रिफ्लेक्ट कर रहा है, ऊपर ग्रीन ग्रीन को, और फ्रंट में ब्लैक ब्लैक को, और बैक साइड में, आपके बैक साइड में क्या है देखो व्हाइट, जिसको मैंने होल्ड किया हुआ है ऐसे कॉन्स्टेंटली लाइक this. तो ये दोनों कंपाउंड क्या है, एक दूसरे की मिरर इमेज है और एग्जैक्टली सेम है, ठीक है, ऑब्वियस सेम ही होते हैं। तो अब आपको फिट क्या करना है चेक, क्या ये एक दूसरे के ऊपर सुपर इंपोज कर रहे हैं, क्या मैं इस मॉलिक्यूल को इसके ऊपर फिट कर सकता हूं, है ना, ये तो बताना चाह रहा हूं मैं आपको, ठीक है। पहले इस बात को आप लिखें यहाँ पर, ठीक है, मैं चाहता हूं आप इसको लिखें, इसको हटा देते हैं। देखिए देखिए chiral compounds which are non superimposable mirror image of each other are optically active. ये बात आपको ध्यान रखनी है। ऐसे कायरल कंपाउंड जो क्या हो एक दूसरे के साथ, बोलो, mirror image of each other हो, कैसी mirror image, non superimposable mirror image, ठीक है। जैसे ये मैंने बना दिया है और इसकी मिरर इमेज बच्चों मैंने ये बना दी है, देखिए ये है इसकी मिरर इमेज, ठीक है। तो ये क्या है, दोनों एक दूसरे के साथ non superimposable to each other हैं बच्चों, ठीक है। कैसे पता लगेगा मैं आपको दिखाता हूं करके, देखिए। तो ये रहा वो मेरा मॉलिक्यूल है, ये क्या है, एक दूसरे की मिरर इमेज है या नहीं है। पहली बात मुझे बताएं कायरल है या नहीं है। ऑफ कोर्स कायरल है, कैसे पता, क्या है, बीच में जो कार्बन एटम है उसके चार के चार बॉन्ड क्या है, सिंगल है और डिफरेंट डिफरेंट एटम्स और ग्रुप्स के साथ अटैच्ड हैं, ठीक है, लाइक this. तो देखिए, तो अब मैंने दोनों व्हाइट बॉल्स पकड़ रखी है और ये दिखाई पड़ रहा है कि ये कायरल है और एक दूसरे की मिरर इमेज है। रेड रेड को रिफ्लेक्ट कर रहा है, ग्रीन बॉल ग्रीन को रिफ्लेक्ट कर रही है और ब्लैक ब्लैक को और व्हाइट व्हाइट को, जिसको कि मैंने होल्ड किया हुआ है। It is clear ना? इस तरीके से देखो। अब आपको चेक करना है क्या ये सुपर इंपोज कैसे हैं सर, तो मैं बताता हूँ। सुपर इम्पोजेबल का मतलब है कि एक दूसरे के ऊपर फिट हो जाएंगे, एग्जैक्टली फिट, कलर भी मैच कर जाएंगे इनके। लेट let me explain. देखिए इस तरीके से। अब आप मुझे बताएं क्या एक दूसरे को फिट हो रहे हैं, ठीक है, यस और नो? बिल्कुल नहीं हो रहे हैं। कैसे पता चल रहा है? कहोगे सर ग्रीन ग्रीन को रिफ्लेक्ट कर रहा है, है ना, और वाइट वाइट को रिफ्लेक्ट कर रहा है, ठीक है। देखो ना, ग्रीन ग्रीन को रिफ्लेक्ट कर रहा है और वाइट वाइट को रिफ्लेक्ट कर रहा है, लेकिन फ्रंट में क्या दिखाई पड़ रहा है आपको, ब्लैक रेड के पास चला गया और रेड ब्लैक के पास चला गया। देखिए ऐसे करके। अब आप कहोगे सर इसे घुमा लीजिए, ऑफकोर्स आप जैसी इच्छा वैसे घुमा लीजिए इसको, लो जैसे आप कहें मैं इसको वैसे घुमा के दिखा सकता हूँ। जैसे मैंने ब्लैक ऊपर कर दिया और रेड फ्रंट में, तो देखिए अब देखो फिट हो गया, आप कहोगे हाँ सर बिल्कुल हो गया, रेड रेड के पास चले गए और ब्लैक ब्लैक के पास चला गया। लेकिन अगर मैं इसको एट द सेम टाइम ऐसे दिखा दूं, इसको ऑपोजिट करके, अब मुझे बताइए क्या हो रहा है फिट? ग्रीन व्हाइट के पास है और व्हाइट ग्रीन के पास है। देखो यहां से देखो ना, ब्लैक ब्लैक रेड रेड हो गया, लेकिन व्हाइट ग्रीन और ग्रीन और व्हाइट हो गया। तो ऐसा मॉलिक्यूल जिसके पास एक कायरल कार्बन एटम है, है ना, एक कायरल कार्बन एटम है, वो बच्चों कभी भी अपने ही मिरर इमेज के ऊपर फिट नहीं बैठेगा। आप चाहो तो उसे हिंदी में कहीं साइड में लिख लीजिए, क्या ऐसा मॉलिक्यूल जिसमें सिर्फ एक कार्बन कायरल है वो क्या होता है, अपनी मिरर इमेज के ऊपर कभी भी सुपर इंपोज नहीं होता है। इट इज क्लियर ना? <clears throat> बोलिए, ठीक है। तो ये रहा हमारा molecular Chirality या Asymmetric Carbon. इसी को बच्चों हम लोग कायरल कार्बन बोलते हैं और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, Asymmetric Carbon बोलते हैं। और ऐसे मॉलिक्यूल जिनमें कायरल कार्बन या Asymmetric Carbon होता है उसे हम क्या बोलते हैं, कायरल molecular Chirality बोल देते हैं बच्चों। क्या बोल देते हैं, molecular Chirality. क्लियर है ना? ठीक है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता रहा हूं, ध्यान से सुनेंगे सभी लोग। ऑप्टिकल एक्टिविटी है ना, मैंने आपको ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड्स के बारे में लास्ट लेक्चर में, शायद सेकंड लास्ट लेक्चर में बता दिया है कि कौन से कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव होता है, कौन से इनएक्टिव होते हैं। बस आपको ये समझ में नहीं आएगा कि कौन से वाले, ये आप पता कैसे लगाओगे, है ना। सपोज मेरे हाथ पे ये मॉलिक्यूल है, कंपाउंड है, ठीक है, एक मॉलिक्यूल है देखो इस तरीके का, ठीक है, कोई कंपाउंड है रैंडम। अब आपको ये कैसे पता चलेगा कि यह सर ये कंपाउंड जो है, ये मॉलिक्यूल जो है, ये ऑप्टिकली एक्टिव है इनएक्टिव है। एक्टिव कौन होते हैं, जो प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट को रोटेट कर देते हैं किसी भी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन। यहां से आया ऐसा घूम गया, ठीक है, यहां से आया तो ऐसा घूम गया, है ना। तो plane of, plane of polarised light को क्या कर देते हैं, रोटेट कर देते हैं किसी भी पर्टिकुलर डायरेक्शन में। तो ऐसे कंपाउंड्स को बोलते हैं हम लोग ऑप्टिकली एक्टिव, है ना। और जो नहीं करते हैं, एज सच लाइट पास होती है वैसी निकल जाती है, उसे बोलते हैं ऑप्टिकली इनएक्टिव। लेकिन आपको कैसे समझ में आएगा किसी मॉलिक्यूल को देख के, क्योंकि आप बार बार लैब में प्रैक्टिकल तो करेंगे नहीं कि हाँ ये ऑप्टिकली एक्टिव है साइड करिए, ऑप्टिकली इनएक्टिव है इधर रखिए, है ना। आपको तो कोई यहाँ पर मॉलिक्यूल लिख के दूंगा मैं और आपको पता लगाना पड़ेगा क्या ये मॉलिक्यूल ऑप्टिकली एक्टिव है या फिर ये ऑप्टिकली इनएक्टिव है, ठीक है। तो उसके लिए हमारे पास यही मेथड है जिसको आपने आज पढ़ी है, सुपर इम्पोजिबिलिटी मेथड, ठीक है। दो मेथड है, तो हम नेक्स्ट क्लास में बच्चों दो मेथड डील करेंगे ऑप्टिकल एक्टिविटी को चेक करने के लिए। बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर रहेगा because paper में वहां से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। बहुत सारे मॉलिक्यूल दे देते हैं और बता पूछते हैं कि बताइए कौन सा मॉलिक्यूल ऑप्टिकली एक्टिव है और कौन सा मॉलिक्यूल ऑप्टिकली इनएक्टिव है, और इसी के बेसिस में आपको वो समझना पड़ेगा। डिस्क्लियर ना? चलिए ठीक है, तो आज का लेक्चर यहीं खत्म करते हैं और जल्दी ही हम लोग दूसरे लेक्चर में मिलते हैं।